गाजर की वैसे तो कई प्रकार की डिश बनती है, लेकिन आज जो मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ वो एकदम हटकर है और एकदम नई रेसिपी है। आपने अभी तक ना बनाई होगी और ना ही देखी होंगी। तो चलिए आज की एकदम से न्यू रेसिपी हम लोग चालू करते हैं बनाना। इसके लिए मैंने लिए है तीन गाजर, इन्हें पानी से अच्छे से धुल कर कपड़े से मैंने पोंछ लिया है। उसके बाद में हमें इसके उतार लेना है छिलके। जैसे हम लोग कोई भी डिश बनाते हैं तो बिना छिलके उतारे हम लोग नहीं बनाते हैं गाजर की, क्योंकि इसमें रेशे रहते हैं, इसलिए हमें इसे छिलकर ही उपयोग करना होता है। तो मैंने तीनों गाजर को छील लिया है और आगे पीछे का जो हमारा भाग होता है इसे काट कर हमें अलग निकाल लेना है। बाद में हमें इसके बारीक बारीक टुकड़ों में हमें इसे कर लेना है। रफली भी हम लोग इसे काट सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एक ही साइज में हमारे गाजर कटे हो। तो मैंने रफली आकार में ही तीनों गाजर को काट कर रख लिया है। अब चलते हैं हम लोग अगली प्रोसेस की ओर। तो इसके लिए मैंने लिया है एक कॉटन का कपड़ा और कॉटन के कपड़े में हमें सारे गाजर को एक साथ में डाल लेना है और इसकी हमें बना लेना है पोटली। आपने देखा होगा कि कई बार हम लोग स्टीम जो देते हैं तो इसी प्रकार से हम लोग स्टीम देते हैं, लेकिन याद रहे कि इसमें कॉटन का ही कपड़ा हो, टेरीकाट का कपड़ा ना हो। तो इसके लिए हमें लेना है एक कुकर और उसमें मैंने डाल दिया आधा गिलास पानी और एक डिब्बा रख कर पोटली को हमें इसमें रख देना है और कुकर का ढक्कन हमें बंद कर देना है। और उसके बाद में लगभग 10 मिनट तक हमें इसे गैस पर रखना है और मीडियम कर देना है गैस को और उसके बाद में इसे ठंडा होने देना है। तब तक हम लोग देख लेते हैं कि हमें इसे इसमें और कौन-कौन से सामान की आवश्यकता पड़ेगी। तो मैंने यहाँ कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, वनीला एसेंस लिया है, मैदा, शक्कर और उसके बाद में घी लिया है मैंने और दूध। तो ये सारे चीज़ों को मैंने यहाँ इकट्ठा कर लिया है और अब हमारा कुकर हो चुका है ठंडा। इसे हम लोग बाहर निकालते हैं और लगभग 10 ही मिनट हुआ है हमें कुकर को कुकर में रखने के लिए। और ये देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट हो चुके हैं, मतलब बहुत ही अच्छे से ये गल चुके हैं। और अब हमें मिक्सर के जार में इसका बना लेना है पेस्ट। और इसे मैं अभी चेक कर रही हूँ कि कहीं इसकी जो थोड़ी छोटी बड़ी जो गुठलियाँ रहती है वो नहीं रहना चाहिए। लेकिन गाजर को हमने इस इतने स्मूथली हमने इसको पका लिया है कि इसमें गुठली नहीं रह पाएगी। तो चलिए हमने इसे बाहर निकाल कर जो एक कटोरी मैदा लिया था वो हमें इसमें कर देना है मिक्स।
साथ में एक एक चौथाई हमें लेना है शक्कर, क्योंकि गाजर हमारे मीठे होते हैं इसलिए हमें एक चौथाई ही शक्कर लेना है। तो बस हमें गाजर, मैदा और शक्कर को इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और अगर गाढ़ा घोल हमारा अगर लग रहा है तो इसमें हमें थोड़ा थोड़ा दूध ऐड कर देना है, क्योंकि मैंने यहाँ एक कप दूध लिया है, लेकिन एक कप दूध नहीं लगेगा, बस थोड़ा थोड़ा दूध डालकर हमें इसका घोल को तैयार कर लेना है। और उसके बाद में हमें डालना है इसमें वनीला एसेंस। तो वनीला एसेंस की हमें तीन से चार बूंद डालना है, अगर है तो डाल सकते हैं, मतलब कोई ज़रूरी नहीं है। और साथ में हमें थोड़ा सा डालना है इलायची पाउडर और आधे से कम चम्मच हमें डालना है बेकिंग पाउडर। तो बस इन चारों को हमें इसमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, मतलब घोल को तैयार कर लेना है। उसके बाद में आधा कटोरी हमारी है नारियल की और दो चम्मच हमारे लगभग है तरबूज के बीजे। तो बस मैंने मतलब जो भी हमारे घर में ड्राई फ्रूट्स है हम लोग वो डाल सकते हैं, और ना है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बस घी को मैंने इडली के सांचे में हल्का सा घी लगा दिया है और उसके बाद में जो हमारा बटर तैयार हुआ है इस सांचे में हमें इसको भर देना है। और उसके बाद जो हमारी काजू है, बस थोड़ा सा फ्लेवर के लिए हमें काजू को इस प्रकार से सेट कर देना है। और सारे सेट जब हमारे हो जाएंगे उसके बाद में हमें मतलब जिस प्रकार से हम लोग इडली वगैरह बनाते हैं उसी प्रकार से हमें इसे बना लेना है कुकर में, क्योंकि हम लोग इडली के सांचे में भी बना सकते हैं, मतलब जो ओवन रहता है हमारा इडली का, लेकिन मैं आज कुकर में बना रही हूँ। तो बस कुकर में हमें इसे रख देना है और इसकी सीटी बाहर निकाल देना और लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक मीडियम गैस पे इसे पकने देना है। तो अभी आप ये देखिए मेरे छोटे-छोटे गाजर के एकदम मिनी केक बनकर रेडी हो चुके हैं। दोस्तों बहुत ही आसान सी रेसिपी है और बहुत जल्दी 10 से 15 मिनट में ये बन जाती है। अभी हमारा चल रहा है New Year का समय और New Year में हमें बड़ा केक तो हम लोग बनाते ही बनाते हैं, लेकिन छोटे-छोटे जब हम New Year में सभी लोगों से मिलते हैं तो इस प्रकार से हम छोटे-छोटे केक बनाकर सर्व कर सकते हैं, अपना मुंह मीठा कर सकते हैं। तो देखिए मेरे इतने अच्छे सॉफ्ट सॉफ्ट मिनी केक गाजर के बनकर रेडी हो चुके हैं। तो दोस्तों बहुत ही आसान सी रेसिपी है ये और एकदम झट से बन जाती है और साथ में सभी लोगों को बहुत पसंद आती है। तो दोस्तों आज का मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए और पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।